नमस्कार, शहर में अतिक्रमण हटाने का अभियान लगातार जारी रहता है। समय समय पर हमें बुलडोजर घर तोड़ते हुए नजर आते हैं। ranchi राजधानी में भी कई बार ऐसा देखने को मिला है। बहरहाल हाईकोर्ट के आदेश के बाद यह अभियान रोक दिया गया था, लेकिन अब फिर से यह अभियान शुरू हो रहा है और नगर निगम के नेतृत्व में कई घर ऐसे हैं शहर भर के जो तोड़े जाएंगे। फिलहाल हम हेतु के पास हैं। हेतु ranchi एयरपोर्ट के पास का एक गांव है जो कि विस्थापित गांव है। जब एयरपोर्ट का निर्माण हो रहा था तो वहां से लोगों को यहां लाया गया था। सालों से यहाँ लोग रहते आ रहे हैं, लेकिन ढाई सौ मकानों को तोड़ने का नोटिस दिया गया, ऐसा निगम कह रही है। ये लोग कह रहे हैं कि नोटिस नहीं मिला है। समझते हैं कि समस्याएं क्या है, नोटिस नहीं मिलने की स्थिति में क्या करने वाले हैं। और आज यहाँ पर इनके जो विधायक हैं हटिया से, भाजपा विधायक नवीन जायसवाल आने वाले हैं और इसीलिए यह पूरी बैठक यहाँ पर लगाई गई है। लेकिन उसके पहले हम जान लेते हैं लोगों से कि कहते क्या हैं और समस्या क्या है। क्या नोटिस मिला है आप लोगों को? ढाई सौ मकानों नहीं मिला है।
नहीं, नोटिस नहीं मिला है। नहीं,
तो निगम कह रही है कि नोटिस दिया गया है।
वो झूठ बोल रहे हैं, पेपरबाजी खाली कर रहा है ऐसे ही, ये पब्लिक को गुमराह कर रहा है कि हम लोग दिए हैं, पब्लिक तहलका मचाएगा, इसलिए बौखला जाए पब्लिक, इसलिए वो कर रहा है ऐसा।
अच्छा, आप कब से यहाँ पर रह रहे हैं?
बहुत दिन से हम लोग बचपने से यही हैं, पैदा यहीं लिए हैं। दादा हम लोग का था, परदादा था, सब गुजर चुका है यहाँ से। अब हम लोग जन्म कर्म सब यहीं से है, जो देख रहे हैं सब वही देखिए रहे हैं।
तो घर भी उतना पुराना होगा?
पुराना ही घर में बनाया है मकान, घर टूट गया तो कहाँ से बनाएगा आदमी? नक्शा पास होबे नहीं कर रहा है तो नक्शा कहाँ से बनवाएगा?
नहीं, ऐसा पास मेरा मतलब क्या नहीं पास हो रहा?
नक्शा पास नहीं कर रहा है तो पास कहाँ होगा तब ना बनाएगा।
तो आप लोग अप्लाई किए हैं क्या ऐसा पास?
होबे नहीं करता तो अप्लाई कहाँ से होगा?
क्या बोल रहे हैं?
बहुत कोई अप्लाई किए तो उसको खारिज कर दे रहा है, बोलता है कि वहाँ का नक्शा पास नहीं होगा। ग्राइंड जोन की के ग्रीन लैंड की क्या बोलते हैं, हाँ ग्रीन लैंड हमें बोलते हैं, हाँ।
ग्रीन लैंड कहते हैं कि आसपास खेत है इसीलिए।
और यहाँ तो होल्डिंग तो हर घर से होल्डिंग आके काट के ले जा रहा है निगम वाला, उसमें भी होल्डिंग मतलब काट के ले जा रहा है, सबको होल्डिंग भी दे रहा है। मतलब हर मतलब ये तीन महीना से सब नोटिस जारी कर रहा है और बोलता है कि कल तो परसों पेपर में आया था कि सब नोटिस जारी किए, इसका कोई रिप्लाई नहीं मिला। उसके बाद सब में केस दाखिल किया गया है।
यानी कि अगर हम समझते थोड़ा सा कि इस गांव से होल्डिंग टैक्स उठाया जा रहा है और निगम यहाँ बिजली पानी सब कुछ दे रहा है।
उसके बाद हाँ, बिजली पानी कुछ नहीं दे रहा। बिजली तो जो सरकार का जो बिजली है वो दे, पानी नहीं मिलता है।
पानी मिलता है, लेकिन वार्ड क्षेत्र है।
वार्ड है ये, पहले बावन था अभी पचास है।
कौन सा वार्ड पड़ता है? पचास है।
हाँ
यानी कि निगम इसे वार्ड के रूप में चिन्हित करता है और कहता है कि ये वार्ड है, होल्डिंग टैक्स भी यहाँ से लिया जाता है, लेकिन ये कहते हैं कि यहाँ पे घर बनाना अलाउड नहीं है क्योंकि ग्रीन लैंड पड़ता है।
हाँ, ना नाली है, नाली भी नहीं है यहाँ पर निगम का, ना कचरा साफ होने गाड़ी होता है, ना कोई सब कर्मी आता है, सफाई कर्मी पर मतलब कोई पूजा पाठ होता है बोलते हैं तब भी नहीं आता है।
यानी कि आप लोग नक्शा अप्लाई करेंगे तब भी पास नहीं होगा
नहीं नहीं, बहुत कोई अप्लाई किए थे उसको रिजेक्ट कर दिया, बोलता है कि नहीं अप्लाई होगा।
क्योंकि ये ग्रीन लैंड में आता है।
हाँ,
लेकिन आप लोग को विस्थापित तो सरकार द्वारा ही कराया गया था।
सरकार जहाँ
उस वक्त ये देखा नहीं गया था कि ग्रीनलैंड में आएगा या नहीं आएगा।
वो कुछ उस समय कुछ किसी को मालूम नहीं था। अब उस समय सब पढ़ल लिखल भी उतना नहीं था, कोई क्या, उस समय तो मिट्टी का घर था, कोई सोच नहीं सका कि पक्का मकान बनाएंगे। उस समय तो आज पच्चीस साल तीस साल पहले जाइएगा तो पूरा मिट्टी का घर था। जैसे जैसे तर आदमी पढ़ता लिखता गया, पैसा वैसा जो आया घर भी बनाना चालू कर दिया वो। अब इसके बाद अभी एक महीना से नगर निगम वाला लोग आए हैं, बोल रहे फोटो खींच के सबका घर के किनारे सबका फोटो खींच लिया, नाम वो मोबाइल वाली। तो हम लोग पूछे किस चीज़ का बोल रहे हैं, तो बोल रहा है कि नहीं रोड चौड़ीकरण होगा, उसके इसलिए हम लोग यहाँ लिख के ले गए हैं। उसके बाद दूसरा या तीसरा दिन पेपर में आता है कि वहाँ बिना घर टूटेगा।
हाँ, जब ये नोटिस आने की बात आपको मिला नहीं है, ठीक है, लेकिन जब हाँ
नोटिस नहीं मिला, अचानक पेपर में आया कि नहीं सब में केस दर्ज हो गया है।
इसके बाद आप लोग कोई वार्ता करने के लिए निगम के पास गए या कुछ बातचीत हुई?
नहीं कुछ नहीं, हम लोग परसों ऐसा हुआ तो कल हम लोग परसों जैसे निकला तैसे हम लोग विधायक के पास चले गए हैं। उसके बाद विधायक बोले कि ठीक है, इस सब का समस्या हम गांव के आके पूरा रखते हैं, क्या है नहीं है उस सबको बोला।
कितनी संख्या पूरे गांव में होगी?
ये दो ठो गांव है सटा हुआ, हेतु और हराटांड़ दोनों सटा हुआ है।
हेतु और हाँ, दोनों की समस्या ये है,
हाँ, दोनों का समस्या है और लगभग दोनों में से वही दस हजार होगा आदमी, दस हजार बारह हजार होगा दोनों गांव में से।
दोनों बारह हजार के आस उनमें से ढाई सौ मकानों को तोड़ने की बात हो जाए,
हाँ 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 हाँ, ढाई सौ को अभी चिन्हित किया, उसके बाद धीरे धीरे पूरा गांव को ले लेगा। हाँ
मतलब आपको ये लग रहा है कि पूरे गांव में बाकी लोगों को भी इस तरह हो सकता
हाँ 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 हो सकता है पूरा गांव में जब रोड किनारे हो तब अभी तो शुरू करेगा रोड किनारे, उसके बाद पूरा गांव को लेगा चिन्ह।
है। पार्षद कौन है यहाँ?
पार्षद यहाँ पुष्पा तिर्की है।
उनसे बातचीत हुई?
नहीं नहीं, वो बोलता है हम कुछ नहीं जानते हैं, नहीं जानते।
क्योंकि नगर निगम के प्रतिनिधित्व तो वही करती हैं।
उसको तो पहले से मालूम था, जो फोटो खींच के ले गया पेपर में दिया फर्स्ट बार, वही समय उसको मालूम था।
अच्छा, आप लोग जैसे जब वहाँ से विस्थापित हो रहा था तो उसके यहाँ बसाया गया, तो आप लोग के कहीं और भी पैतृक आवास, मकान, घर है
हाँ, कुछ नहीं मिला है, कुछ नहीं।
जो है यहीं पर है?
हाँ, जो है यहीं पर है।
यानी अगर मकान टूटता है इनकेस तो उनके पास फिर कोई और विकल्प नहीं बचेगा,
नहीं कुछ
नहीं बचेगा, नहीं।
नहीं बचेगा, मतलब जो है सब यही कुछ है।
हम लोग का ही है जो है सो, जितना है हम लोग का खतियानी ज़मीन यही गांव पे ही है, और ऐसा कुछ नहीं है हम लोग का बाहर में। अगर हम लोग का बाई चांस यहाँ पे घर टूट जाता है, हम लोग को रहने के लिए भी नहीं मिलेगा, बस जाएंगे हिनूचक रोड में सो जाएंगे।
तो आप लोग क्या मतलब आंदोलन करने के मूड में हैं?
हाँ, अगर ऐसा होगा तो हम लोग आंदोलन दिन रात रोड में रहेंगे।
इसके बाद उसके बाद हम लोग का आंदोलन
जब हम लोग का घर टूटेगा तो रोड में ना जाएंगे, कहाँ जाएंगे?
संख्या बारह हज़ार के आसपास है।
हाँ, लगभग उससे ज़्यादा जाएगा।
बारह से पंद्रह होगा, ज़्यादा जाएगा।
हम लोग जैसे हेथू, हुंडरू, हराटाड़, छोटा घाघरा, ये सब हम लोग एक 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 बस्ती के जैसे मिल के रहते हैं पूरा।
दो।
सब नगर निगम में आता है हम लोग का गांव।
तो ये ट्राइबल बस्ती है,
हाँ।
अगर तोड़ेगा बाबू तो उसको रहने के लिए व्यवस्था करेगा? हाँ, कहाँ व्यवस्था करेगा?
आप चाहते हैं कि व्यवस्था अगर अगर घर टूट रहा है तो व्यवस्था भी करना चाहिए।
तो घर तोड़ देगा तो जिसका घर टूट जाएगा तो कहाँ रहेगा? हुँ?
उसको तो घर चाहिए ना।
देखिए, विस्थापन या अतिक्रमण हटाए जाने के अभियान के दौरान यह समस्या बहुत आम है कि अगर घर टूटता है तो उनके लिए व्यवस्था क्या होगी। सो हाईकोर्ट का वह वाकया याद की जब हाईकोर्ट ने टिप्पणी करते हुए कहा था कि इंसान इस शहर में भेड़ बकरी की तरह नहीं है, अगर घर टूटता है तो मुआवजे के तौर पर उनको रहने के खाने की व्यवस्था की जानी चाहिए। ऐसे में जब ढाई सौ मकानों को एक साथ नोटिस दिए जाने की बात है और टूटने पर बात आ गई है कि मकान टूट सकते हैं, तो इस पूरे गांव के साथ समस्या है कि आखिर यह गांव की स्थिति क्या होगी, लोग क्या करेंगे, और इसीलिए आज बैठक बुलाई गई है।
देखिए, यहाँ पर हेथू गांव को लोग फुटबॉल की तरह समझ लिए हैं। यहाँ पर जब नक्शा पास कराने यहाँ के लोग जाते हैं तो नगर निगम बोलता है ये अंचल में है, प्रखंड में है, और जब नामकुम प्रखंड जाते हैं तो वो बोलता है कि ये नगर निगम में है। नगर निगम नक्शा पास कराने में आनाकानी कर रहा है, लेकिन होल्डिंग टैक्स लेने में तो आनाकानी नहीं कर रहा है। जब आप होल्डिंग टैक्स ले रहे हो तो आप उसको नक्शा भी पास करो। और यहाँ के लोग जब नक्शा पास करेंगे, करना चाहते हैं, लेकिन सरकार नक्शा नहीं पास कर रही है और नहीं पास करेगी और इसको अवैध बोल रही है। इसीलिए गांव वालों ने बैठक बुलाई है और ये बैठक आहूत की है। आने वाला समय हर चुनौती के लिए, हर संघर्ष के लिए ग्रामीणों का साथ देने के लिए मैं हूँ और इन पर कोई आंच नहीं आएगा, ये मैं आश्वस्त गाँव वालों को किया हूँ। देखिए, ग्रीनलैंड जो होता है वो आपके नदी किनारे होता है और ये गांव खतियानी गांव है, 1932 से पहले का ये गांव स्थापित है और यहाँ हेथू गांव के पूर्वजों ने एयरपोर्ट लगाने के लिए, विकास के लिए ज़मीन दिया, जिस पर यहाँ से चाहे वो मंत्री हो, चाहे अफसर हो, चाहे बड़े लोग हो, यहाँ से वो उड़ते हैं और वो अपनी उड़ान रखें। लेकिन गरीब और ग्रामीणों को जिस तरह से परेशान करने का सरकार काम कर रही है और जिस तरह से पेपर में और नोटिस आ रहा है कि हेथू गांव को अढ़ाई सौ घरों को नोटिस दे के उसको उजाड़ा जाएगा, उनको हटाया जाएगा, तो मैं यही प्रश्न सरकार से करना चाहता हूं कि ranchi शहर में दो लाख घर हैं और दो लाख घर में एक लाख नब्बे हज़ार घर में नक्शा पास नहीं है, तो क्या सरकार एक लाख नब्बे हज़ार घर को बुलडोजर चला के मैदान बनाना चाहती है? सरकार संवेदनशील होती है, सरकार गरीबों के हित के लिए काम करती है। मेरा आग्रह है कि वैसे लोगों को नक्शा को रेगुलराइज कराए, ना कि लोगों को परेशान करने का काम करे।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The Followup.in. Like, share, and.